आप स्क्रीन शेयर हुई वो देख पा रहे हैं? चलो बेटा आगे बढ़ेंगे। मैं और आप आगे देखने जा रहे हैं Arc Elasticity of Demand. आ जाओ जरा सुन लो। वैसे मैं आपको Arc Elasticity of Demand के बारे में लिखवा चुका हूं। Sir Arc Elasticity of Demand क्या है? सर जब प्राइस और क्वांटिटी में होने वाला चेंज हाईली सिग्निफिकेंट हो, हाईली सिग्निफिकेंट हो। सर क्या मतलब हाईली सिग्निफिकेंट हो? सर जब, जब प्राइस की वजह से जो डिमांड में चेंज आए, it would be sensitive to price change. जैसे देखो मैं तुम्हें मिसाल दूं, मैं तुम्हें मिसाल दूं, ये जितने महंगे ब्रांड के कपड़े और जूते हैं तुमने नोटिस किए <coughs> ये ऑफ लगाते हैं, 50% ऑफ, अप टू 70% ऑफ। नोटिस किया है? अलकरम, गुल अहमद, जे डॉट, बोनेंजा, सतरंगी, निशात, है ना, कैम्ब्रिज, हैंग टैंग, लिवाइस, डॉकर्स, अभी जितने बड़े ब्रांड के कपड़े बेचने वाली मल्टीनेशनल कंपनीज हैं या लोकल हैं, ये क्या करती हैं, साल में एक या दो बार ग्रैंड ऑफ लगाती हैं, जैसे ये एनुअल क्लियरेंस या इस तरह का कोई नाम देते हैं। अब जैसे ही ऑफ लगाते हैं, एकदम से प्राइस गिराते हैं, तो क्या होता है सर, एक सिग्निफिकेंट चेंज, एक कंसिडरेबल चेंज होता है, एक कंसिडरेबल चेंज होता है सर। किस में चेंज होता है कंसिडरेबल? सर एक कंसिडरेबल चेंज, एक, एक, एक कंपोज इफेक्ट, एक सिग्निफिकेंट चेंज मुझे और आपको नजर आता है। सर वो सिग्निफिकेंट चेंज किस में नजर आता है? वो सिग्निफिकेंट चेंज मुझे और आपको डिमांड में नजर आता है। प्राइस भी कंसिडरेबल डिक्रीज होती है, डिमांड में भी कंसिडरेबल इंक्रीमेंट आता है। ये क्या है सर? ये चेंज है कंसिडरेबल चेंज, ये है सिग्निफिकेंट चेंज, ये है इलास्टिक रिस्पॉन्स। सो सर जब प्राइस और डिमांड में इस कंसिडरेबल चेंज हो तो उस कंसिडरेबल चेंज को मेजर करने के लिए एक फॉर्मूले इम्प्लीकेट किया गया, जिसे मैं और आप कौन सा फॉर्मूला कहते हैं? Arc elasticity. याद है बचपन में मैं और आप ज्योमेट्री पढ़ते थे, मिस आर्क लगवाती थी या सर क्या होता था, स्केल से नापा, एक पॉइंट यहाँ, एक पॉइंट यहाँ, इन दोनों पॉइंट को क्या करते थे, आर्क से जोड़ते थे, एक पॉइंट यहाँ, दूसरा यहाँ, फिर इस पॉइंट को आर्क से जोड़ते थे, याद है? फिर इसकी लेंथ मालूम करते थे। याद आता है कुछ तुम्हें? क्या तुम्हें कुछ इस तरह का याद आता है? बताओ नालायकों, या भूल गए हो ज्योमेट्री? सर ऐसे दो पॉइंट जो एक्सेस में कोई एक सिग्निफिकेंट इंपैक्ट पे एक पॉइंट यहाँ पड़ा हुआ है, एक यहाँ पड़ा हुआ है, एक यहाँ पड़ा हुआ है, एक यहाँ पड़ा हुआ है, भाई इस पॉइंट को इससे जोड़ दिया, इस पॉइंट को इससे जोड़ दिया, ये ओरिजिन मालूम किया, इस पे इक्वेशन की वैल्यूज इम्प्लीकेट करते थे। याद आ रहा है कुछ? तो सर ये आर्क है, जरा ऊपर पढ़ा हुआ, पहला ऊपर वाला पैराग्राफ पढ़ो, ये मैं ऑलरेडी लिखवा चुका हूं। कल जिन्होंने टेस्ट याद करके दिया है वो उन्होंने आर्क और पॉइंट को याद किया होगा। तो Arc Elasticity क्या है सुन लो।
Arc elasticity method is designed to measure elasticity of demand between two distinct point on the same demand curve. जरा बोर्ड पे देखो तो फॉर्मूला भी आ गया तुम्हारे पास, difference in quantities divided by average of quantity, divide divided wholesome को डिवाइड करोगे difference in price divided by average of price. जरा नोटिस करना, जरा नोटिस करना सर, प्राइस पी नॉट थी, क्वांटिटी क्यू नॉट थी। पहला पॉइंट ये है सर, प्राइस पी टू पर आ गई, क्वांटिटी क्यू टू पर आ गई। अब इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की इलास्टिसिटी, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की इलास्टिसिटी को मालूम करेंगे। क्या तुम्हें याद है ना, point elasticity of demand, demand curve के किसी भी एक पॉइंट पे इलास्टिसिटी को मालूम करता था, लेकिन Arc Elasticity of Demand दो पॉइंट के दरमियान, वो सुन रहे हो, Arc Elasticity of Demand दो पॉइंट के दरमियान की इलास्टिसिटी को मेजर करेगा। बोलो यस और नो। जरा जल्दी से भाई को मैसेज करो, जल्दी से भाई को मैसेज करो, बताओ भाई को, हाँ सर ये आप हमें लिखवा चुके हैं। पॉइंट इलास्टिसिटी डिमांड कर्व के किसी भी एक पॉइंट पे मेजर करेगा। Arc Elasticity of Demand दो पॉइंट के दरमियान की इलास्टिसिटी को मेजर करेगा। आगे बढ़ो अनस, अनस देखो, हम्माद, हम्माद देखो आगे क्या लिखा हुआ है। When variation in both, when variation in both, जब दोनों में तब्दीली, भाई दोनों कौन, price and quantity demanded are highly significant. कोई मुझे बताएगा पॉइंट में ये लाइन किस तरह थी? When variation in both quantity demanded और प्राइस are so small और नेग्लिजिबली स्मॉल, वहां प्राइस और क्वांटिटी का चेंज बहुत कम था, मामूली से था। यहाँ प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड का जो चेंज है वो क्या है, हाईली सिग्निफिकेंट है। When variation in both in when variation when when variation both in quantity demanded or price are highly significant, then two point representing two price quantity combination on the demand curve are distinctly apart and they are a sizable segment. क्या ये यहां से यहां तक का एक साइजेबल सेगमेंट है? हाँ सर ये साइजेबल सेगमेंट है। तो एक साइजेबल सेगमेंट क्रिएट करें और arc the demand curve between two point, arc elasticity overall whole region की इलास्टिसिटी को मालूम करेगी। मैंने इसे तुम्हें आसान करके लिखवाया है, ये थोड़ा मुश्किल लिखा हुआ है, आप चाहें तो इसे आसान कर सकते हैं। मैंने जो लिखवाया वो भी याद कर सकते हैं, वो लिखा हुआ है आपके पास। तो सर Arc Elasticity दो पॉइंट के दरमियान मेजर करेगा, पॉइंट किसी एक पॉइंट इलास्टिसिटी किसी एक पॉइंट पे मेजर करेगा, point elasticity of demand small change को मेजर करेगा, arc elasticity of demand significant considerable change को मेजर करेगा। बोलो अग्री करते हो?
लड़कियों में से कोई जवाब नहीं है, सो रही हैं खवातीन, खवातीन सो रही हैं क्या? भाई कॉपी में वैसे लिखा हुआ है, अगर लिख लें तो बहुत ही आला है। मैं पूछ रहा हूँ सो रही हैं तो बीनिश बाजी बोल रही है यस सर, और बाजी सो तो नहीं रही, जाग रही है मेरा ख्याल। अंशरा, अंशरा बेटा बताइए, अंशरा बेटा बताइए, मरियम मंजूर, मरियम मंजूर, उसके अजरा बतूल, बेटा ये बातें पहले बताई हुई हैं, अजरा बतूल, मरियम मंजूर, बोलो भाई। अंशरा, सरोश, बोलो सरोश, ये लिखवाया है ना सर? जी बताई हुई बात है सर, ये बताई हुई बात है अल्हम्दुलिल्लाह। अब आगे आ जाइए तो सर इसको जरा अप्लाई करना सीखेंगे, जरा इसको अप्लाई करना सीखेंगे। आइए जरा, आइए जरा फॉर्मूले में वैल्यू डालें, जरा देखना प्राइस क्या थी, पी नॉट, ये देखो ये है प्राइस पी नॉट, ये नीचे प्राइस कम हो गई सर, आज दस रुपए से कम होके छह रुपए पे चली गई, पी नॉट से कम होके प्राइस बेटा पी नॉट से प्राइस कम होके पी वन पर आ गई। ठीक, जरा बताओगे चेंज कितने का आया है प्राइस में, जरा बताओगे चेंज कितने का आया है प्राइस में, जल्दी बोलो भाई। चार रुपए का चेंज आया है, हमाद भाई का मैसेज आया। जरा एवरेज निकालोगे, टेन प्लस सिक्स कितना होता है, सिक्सटीन, सिक्सटीन को डिवाइडेड बाय टू कर दो, बोलो एवरेज क्या आएगा सर, एवरेज आएगा क्या, बोलिए एवरेज आएगा क्या, एट, दो वैल्यूज आ गई। ये चार रुपए क्या है चेंज इन प्राइस, और ये आठ रुपए क्या है बेटा, ये पांच कहां से ले आई बाजी, ओ बाजी पांच कहां से ले आई हो, सोलह को दो से डिवाइड करेगी तो बेटा दस, आठ आएगा ना बेटा, आठ आएगा ना। अब आगे आ जाओ, बोलो क्वांटिटी क्या थी सर, क्वांटिटी पहले क्यू नॉट थी, पांच रुपए। प्राइस के कम होने से क्वांटिटी बढ़ गई, क्यू वन पर आ गई। बोलो कितने से चेंज हुई है? बोलो कितने से चेंज हुई है? प्राइस कम हुई, डिमांड बढ़ गई, बोलो कितने से चेंज हुई? पांच से। बोलो तुम क्या इसे मामूली चेंज बोलते हो? ओ भाई दस रुपए की चीज छह की बिक रही है भाई, कंसिडरेबल चेंज आ गया। पांच यूनिट बिक रहे थे, दस बिक रहे हैं, डबल हो गई क्वांटिटी। यार कौन बोल रहा है कम है, ये मामूली सा चेंज है? सर बताओ एवरेज कैसे निकलेगा? Ten plus five fifteen, fifteen को डिवाइडेड बाई टू करोगे, फिफ्टीन को डिवाइडेड बाई टू करोगे तो क्या आएगा बोलो? सेवन पॉइंट फाइव। अग्री, ठीक। ये दो वैल्यूज आ गई हमारे पास ना। अब सर ने फॉर्मूला कॉपी करना है, सर ने फॉर्मूला कॉपी करना है। सर फॉर्मूला कॉपी कर रहे हैं, कॉपी क्या करूं यार, ये तो हो ही नहीं रहा। अबे यार ये अब होगा भाई, पेस्ट मारो यार। अबे यार नहीं, कॉपी नहीं होगा, ये ऐसे ही चलेगा। अब सुनो मेरी बात, फॉर्मूला क्या था सर? फॉर्मूला लिख दे रहे हैं, डिफरेंस इन क्वांटिटी, ऐसे ही था ना sir? Difference, difference in quantity, difference in quantity divided by average of quantity, average of quantity, ठीक। होलसम को डिवाइड करेंगे, difference, difference in price divided by average of price. चलो बोलो, बोलो भाई बोलो, क्या है, जरा बताओ क्या है सर? चेंज इन क्वांटिटी कितनी है? फाइव, ठीक। एवरेज ऑफ क्वांटिटी क्या है? Seven point five.
होल सम को डिवाइड करेंगे चेंज इन प्राइस या डिफरेंस ऑफ प्राइस क्या है सर? डिफरेंस ऑफ प्राइस है फोर, एवरेज ऑफ प्राइस है एट। जरा सॉल्व तो करो, बोलो जवाब क्या आ रहा है। कॉपी कर लो, कर लो, बिल्कुल करोगे, क्यों नहीं करोगे कॉपी? सॉल्व करो ना भाई, इसको सॉल्व करो। रजिस्टर पे फॉर्मूला सॉल्व करके इम्तिहान में सॉल्व करने आ गया तो कहां से करोगे भाई? सॉल्व करो sir. Five divided by five divided by seven point five, तो ये आएगा पॉइंट सिक्स सिक्स। होल सम को डिवाइड करेंगे किससे sir? Four divided by eight point five से। बोलो जवाब क्या आएगा? जवाब क्या आएगा sir? Point six six divided by point five. Sir जवाब आ रहा है one point three two. Okay sir, ये ग्रेटर देन का, ग्रेटर देन वन का केस आ गया। बोलो अग्रीड, बोलो अग्रीड, बोलो अग्रीड। क्या ये ग्रेटर देन वन का केस आ गया? बोलो अग्रीड। लड़कियों में से जवाब दो, ऐसे ही हो रहा है। एक और फॉर्मूला दे रहा हूं, जरा देखें कौन कैलकुलेट करेगा उसे। दूं भाई, जरा सारे लोगों का मैसेज आ जाए तो दूं। अंशरा, अजरा, रुक जाओ भाई, दे रहा हूँ एक और फॉर्मूला दे रहा हूँ आपको। आया बेटा, नजर आया? चलो ये लो, स्क्रीन को मैक्सिमाइज कर दिया सर ने। चलो अब इस वाले को करो, ऊपर वाला तो हो गया ना, जरा नीचे वाले को करो। सर पचास रुपए की प्राइस थी, एक लाख यूनिट्स, एक लाख यूनिट की डिमांड थी, प्राइस कम हो गई, प्राइस पचपन रुपए पर आ गई। जैसे ही प्राइस क्या हुई बेटा जी, बड़ी। अच्छा अच्छा अच्छा, अरे भाई ये जबरदस्त केस आ गया, ये जबरदस्त केस आ गया। जरा जरा देखना सर के साथ इसको सॉल्व करेंगे। बताओ प्राइस क्या थी? सर पी नॉट थी, प्राइस पी नॉट से बड़ी है या कम हुई है, जल्दी बताओ। प्राइस पी नॉट से बड़ी है या कम हुई है बताओ। सर पचास रुपए की प्राइस थी, एक लाख यूनिट बिक रहा था, Q one, price P naught, sorry Q naught, Q naught, sir price कम हुई, P P P P naught से बढ़ के पी वन आई, क्वांटिटी क्यू नॉट से बढ़ के क्यू वन चली गई। बोलो अग्री करते हो? सर प्राइस भी बढ़ी, डिमांड भी बढ़ गई, प्राइस भी बढ़ी, डिमांड भी बढ़ गई। सर ये तो लॉ ऑफ डिमांड है ही नहीं। अब सुन लो मेरी बात, एक कहलाता है गिफेन गुड्स, पढ़ा के आ रहा हूं, पुराने लोग तो जवाब देंगे मुझे इसका। क्या गिफेन गुड्स नहीं पढ़ाया था exception of the law of demand में? ऐसे इंफीरियर गुड्स जिस पे low income group families heavily dependent हो। फिजिकल क्लासें जब थी, रेगुलर क्लास में ये पढ़ाया है, नहीं तो बोलो याद दिलाओ मैं सबको बता दूं अभी।
मरियम, अनस, गिफेन गुड्स क्या है? नए लोग सुन लें। देखें, जो बेचारे, जो गरीब लोगों की बात करूं, जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, बहुत ही कम इनकम ग्रुप के लोग हैं, जिन गरीबों की आमदनी बहुत ही मामूली होती है बेटा, आप अगर नोटिस करें तो ऐसे बेचारे कमज़ोर लोग, ऐसे बेचारे कमज़ोर लोग जो बेचारे जो है ना बिल्कुल माशी तौर पे मुस्तहकम नहीं है और बहुत ही कमज़ोर लोग हैं, वो कमज़ोर लोग बेचारे जो ख़रीद नहीं पाते चीज़ों को सही तरीके से, उनकी अगर तुम डिमांड को देखो तो वो उनके घर में मेरे और आपके घर की तरह ग्रॉसरी या इस तरह की चीज़ें थोड़ी ना होती हैं। वो तो बेचारे मजबूरी में काम कर रहे होते हैं, उनकी डिमांड बड़ी लिमिटेड और स्पेसिफिक होती है, वो कोई ख़ासी चीज़ें तो नहीं ख़रीद पाते अपनी ज़िंदगी के अंदर कि हाँ भाई वो बड़ी लग्जरी लाइफ गुजार रहे हैं और घर में महीने भर का राशन पड़ा है। वो बस एक चीज़ है जो ख़रीद कर ले आते हैं, उसे आटा कहते हैं, फ्लोर। अब वो जब जैसे दिहाड़ी लग गई, जितना काम हो गया, कभी गोश्त भी ले आएंगे, कभी सब्जी भी ले आएंगे। अच्छा, वो लाएंगे भी सामान किस तरीके से, एक पाव, आधा पाव, आधा किलो, एक किलो। ऐसे लोग जिनकी जी इनकी फैमिली इनकम कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती, अल्लाह ने मुझे और आपको अच्छे हालात में रखा अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे लोग जिनकी फैमिली इनकम बहुत कम है तो वो महंगी चीज़ें तो ले ही नहीं पाते ना। जो बेचारे मजदूर हैं या इस तरह की लेबर फोर्स है, वो बेचारे महंगी चीज़ें तो लो ही नहीं ले ही नहीं पाते। अब वो क्या करते हैं, वो डिपेंडेंसी शो करना शुरू कर देते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं जिसको जिसको वो स्पेसिफिकली खरीदते हैं, मतलब वो खरीद रहे हैं, आटा खरीद रहे हैं। अच्छा, अब कभी दाल ले आए, कभी सब्जी ले आए, पका लिया, दोनों तीनों टाइम खा लिया, उसी से चाय बना ली सुबह, उससे पराठा खा लिया। चाय बनाने के लिए दूध भी कैसे लाएंगे, आधा पाव दूध ले आएंगे, छोटी चाय की पत्ती का पैकेट ले आएंगे, बीस रुपए की चीनी ले आएंगे। इसका मतलब इनकी बेचारों के घरों में होता नहीं सामान, ज़रूरत के हिसाब से लेते हैं। एक चीज़ खरीद के रखते हैं जो इनको पता है वो हमने खानी खानी है, बताओ वो क्या है, आटा। अब अगर आटा महंगा होने लगे, अच्छा देखो चावल के मुकाबले में आटा सस्ता है, दालों के मुकाबले में आटा सस्ता है, तो अगर आटा सस्ता होना शुरू हो जाए तो बेचारे ये मजबूरी में क्या करेंगे, आटा छोड़ देंगे? सर हाँ छोड़ दें। वो भाई छोड़ देंगे तो खाएंगे क्या, इससे सस्ता तो और कुछ नहीं है, यही खाते हैं बेचारे, डिपेंडेंसी तो इसी पे है इनकी। तो फिर ये क्या करते हैं, ये डर के मारे आटे की डिमांड को बढ़ा देते हैं। ये है, ये कहलाती है गिफन गुड्स। मेरे नए बच्चे अंशरा हो गई, अजरा हो गई, और इसी तरह जो है वो हमारी एक और बाजी जो है वो क्या नाम है इनका, जरा ये बताएं, समझ नहीं है मेरी बात को? सरोश हो गई, बोलो भाई समझ रही हो तुम लोग? आबान क्लियर हो रहा है? तो ऐसी सस्ती चीजें जिन पे low income group family heavily dependent होती है, उसका प्राइस के साथ इनवर्स नहीं, नेगेटिव नहीं, डायरेक्ट रिलेशन होता है। उनकी प्राइस बढ़ेगी तो उनकी डिमांड भी बढ़ जाएगी। डर के मारे कंज्यूमर जो है बेचारा, जो गरीब आदमी है, वो ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ खरीदेगा अपने आप को सरवाइव करने के लिए, सस्टे करने के लिए। ठीक है, अब आ जाओ ज़रा देखो, ये ज़रा देखना, मेरे साथ रहना। हाँ बेटा आज बोल तो रहा था लेकिन मैनेज नहीं हो पाया टाइम, मैं सुबह से यूनिवर्सिटी में मसरूफ़ था, अभी बस घर पहुंचा हूँ। आज मैं जो है ना वो घर में वालदा की भी कुछ थोड़ी सी तबीयत गड़बड़ थी सुबह, तो मैं बस थोड़ी देर के लिए यूनिवर्सिटी गया था, उसी टाइम पे अर्जेंट फ़ोन आ गया वीसी का, तो उन्होंने किसी काम से बुलाया मुझे, तो मुझे आधे एक घंटे के लिए जाना पड़ा, वरना मेरी वालदा की तबीयत सही नहीं थी तो मैं निकला ही नहीं आज घर से ना, इसीलिए। अब सुनना मेरी बात सर, ये प्राइस पी नॉट और ये पी नॉट से बढ़कर हो गई पी वन, बताओ चेंज कितने का आया? पाँच रुपए का चेंज आया। एवरेज निकालना तो ज़रा पचास और पचपन को ऐड करो और दो से डिवाइड कर दो, एवरेज निकालना सीख लो। दो वैल्यूज का एवरेज कैसे निकलता है, दोनों को ऐड करोगे टू से divide, fifty plus fifty five divided by two कर दो तो ये आ जाएगा फिफ्टी टू पॉइंट फाइव, ऐसा ही है, फिफ्टी टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। आगे आ जाओ सर, क्वांटिटी पी नॉट पे क्यू नॉट थी, फिर प्राइस कम हुई तो क्वांटिटी बढ़ गई, क्वांटिटी प्राइस पी नॉट से पी वन आई, क्वांटिटी क्यू नॉट से क्यू वन आ गई, चेंज कितने का आया? पच्चीस हज़ार यूनिट। पहले एक लाख यूनिट बिक रहे थे, अब पच्चीस हज़ार यूनिट बिक रहे हैं। ज़रा एवरेज तो निकालना, एक लाख प्लस एक लाख पच्चीस हज़ार, ठीक हो गया, डिवाइडेड बाय टू करोगे तो कितना आएगा सर? डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो यह आएगा एक लाख बारह हजार पाँच सौ, एक लाख बारह हजार पाँच सौ। ज़रा फॉर्मूले में वैल्यू डालेंगे, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करेंगे, डिफरेंस इन क्वांटिटी, सर पच्चीस हज़ार का क्वांटिटी में डिफरेंस आया, पहले एक लाख यूनिट बिक रहे थे, अब एक लाख पच्चीस हज़ार बिक रहे हैं, ये डिफरेंस इन क्वांटिटी आ गई, divided by average of quantity एक लाख बारह हजार पाँच सौ। होल सम को डिवाइड करेंगे, होल सम को डिवाइड करेंगे किससे सर? चेंज इन प्राइस पाँच रुपये, डिफरेंस इन प्राइस पाँच रुपये, चेंज इन प्राइस पाँच रुपये। ज़रा एवरेज बोलो फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। पहले ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे, सिंप्लीफाई पर नीचे वाले को सिंप्लीफाई करेंगे और फिर उसका जवाब बता देंगे जल्दी से।
बोलो भाई क्या जवाब आ रहा है? जवाब बोलो, फाइनल जवाब। अनस, अबान, जवाब बोल बेटा, जवाब। जवाब बोलो। 2.44, भाई पता नहीं। जवाब बोलो क्या आ रहा है, जवाब बोलो क्या आ रहा है। पच्चीस हजार डिवाइडेड बाई एक लाख बारह हजार पाँच सौ, point two two, five divided by fifty two point five, point two two और point zero nine, point two two divided by point zero nine, यार है two point four four. Sir two point four का मतलब ये भी ग्रेटर देन है भाई, इसमें लेस देन भी होगा। अनस पॉइंट फोर तो नहीं आ रहा बेटा, टू पॉइंट फोर फोर आ रहा है बेटा। चेक कर लेते हैं, दोबारा करके देख लेते हैं। सर पच्चीस हजार का डिफरेंस आया था क्वांटिटी में, divided by average of quantity एक लाख बारह हजार पाँच सौ, ये बना पॉइंट टू टू, इसका जवाब आया जीरो पॉइंट टू टू, इसका जवाब आया जीरो पॉइंट टू टू और आगे फिर कई सारे टू हैं। फिर जी five divided by fifty two point five, ये आ रहा है zero point zero nine five. Sir तो फॉर्मूले में डालिए point two two divided by point zero nine five, ये आ रहा है टू पॉइंट थ्री वन आ रहा है कुछ, टू पॉइंट थ्री वन फाइव। चलो चलो सही कर लो। तो सर कैलकुलेट कर लेंगे इसको, कैलकुलेट कर लेंगे इसको, यस सर कर लेंगे, यस सर कर लेंगे। अब फॉर्मूला आ गया। अब ये लिख लो, बस ये लिख लो, ये लिख लो, ये क्या है, usefulness of the price elasticity of demand. Short का सवाल है, इतना ही लिख दोगे काफी है। सर क्या है ये सवाल? Discuss the, discuss the advantages या importance of measuring price elasticity of demand. Price Elasticity of demand को मेजर करने का फायदा क्या, आप सुनना। देखो होता क्या है, the price elasticity of demand is useful for a number of reason. An understanding of how product will behave to a change in price allow the better prediction to how total revenue will be affected when firm make pricing decision. ठीक हो गया। देखो <coughs> हमें पता है, जरा मैं तुमसे कुछ सवाल पूछूं, देखे कितने लोग समझ पा रहे हैं। देखो जब मैं प्राइस चेंज करता हूं तो मेरे प्रोडक्ट की डिमांड में फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता, ये बताओ जल्दी से। जब मैं प्राइस को बोलो, जल्दी बोलो, जब हम प्राइस को चेंज करते हैं तो हमारे प्रोडक्ट की डिमांड में फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता है, जल्दी बोलो। सर ये सर पड़ता है भाई, कभी ज्यादा पड़ता है कभी कम। अगर डिमांड इलास्टिक है तो ज्यादा पड़ता है, अगर डिमांड इनइलास्टिक है तो कम पड़ता है, यूनिटरी इलास्टिक है तो बराबर पड़ता है। अब सुनना मेरी बात, मैं अपने प्रोडक्ट की प्राइस को बढ़ाने का सोच रहा हूं, सही है। मिसाल के तौर पे मैं ये प्लान कर रहा हूं कि मैं एक प्रोडक्ट बनाता हूं जिसको कहते हैं मोबाइल फोन। अब मोबाइल फोन को मैं बेचने जा रहा हूं बाजार में। मैंने बोला यार मैं तो महंगा बेचूंगा, सस्ता नहीं बेचूंगा, मैंने अच्छा फोन बनाया, मैं महंगा बेचूंगा। अब मुझे मालूम है कि अगर मालूम है या नहीं, मुझे ये पता होना चाहिए कि मेरे प्रोडक्ट की डिमांड क्या है। अगर मैंने बगैर इसे मालूम किए ये गड़बड़ कर दी तो हो गया काम, मैंने बगैर मालूम किए कर लिया, मुझे नहीं पता था कि मार्केट में मेरे प्रोडक्ट की डिमांड क्या है। मैंने मोबाइल फोन बनाया, अब मैंने बोला कि भाई मैं महंगा बेचूंगा, पहले बीस हजार का बेचता था, अब मैंने कहा नहीं, अब मैं इसे बेचूंगा सत्ताईस हजार रुपये का, मैं सात हजार रुपये से महंगा करने जा रहा हूं। अब मैंने प्रोडक्ट की प्राइस को बढ़ाया, मेरे प्रोडक्ट की डिमांड इलास्टिक थी। बताओ जब मैं प्राइस बढ़ाऊंगा तो डिमांड बढ़ेगी या कम होगी? सर जब मैं प्राइस बढ़ाऊंगा तो डिमांड बढ़ेगी या कम होगी? सर आप प्राइस बढ़ाएंगे तो डिमांड बढ़ेगी या कम होगी? मैंने अपने प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ानी है तो बताओ प्राइस बढ़ाऊंगा तो डिमांड कम होगी? यस सर कम होगी। ये देखना, मैंने मैंने प्रोडक्ट की प्राइस को बढ़ाया, डिमांड कम हो गई। जरा एक बात बताओ, मैंने प्राइस का एरो छोटा बनाया और क्वांटिटी डिमांड का एरो बड़ा बनाया, ये चीज मैं क्या साबित करना चाह रहा हूं? इस एरो मार्क से मैं क्या साबित करना चाह रहा हूं? मैं इस एरो मार्क से क्या साबित करना चाह रहा हूं, कोई मुझे बताए। इस एरो मार्क से मैं क्या साबित करना चाह रहा हूं, कोई मुझे बताए।
हाँ शाबाश हम्माद। सर आपने जो बड़ा एरो बनाया है, ये बड़ा एरो ये बता रहा है कि प्राइस बढ़ी है, डिमांड कम हुई है काफी ज्यादा। अच्छा ये दूसरा वाला नीचे देखो, दूसरा वाला, दूसरे वाले में भी, दूसरे वाले में भी प्राइस बढ़ी है, लॉ ऑफ डिमांड ऑपरेट होगा, प्राइस बढ़ी, मैंने डिमांड को कम कर दिया। सर बताइए क्या ऊपर वाला और नीचे वाला रिलेशन एक ही है या नहीं? बताओ ऊपर वाला और नीचे वाला रिलेशन एक ही है या नहीं? बताओ ऊपर वाला और नीचे वाला रिलेशन एक है या नहीं? मैं प्राइस बढ़ा रहा हूं दोनों केस में। सर रिलेशनशिप बताइए पहले तो। मैंने दोनों ही केस में नंबर वन में भी और नंबर टू में भी प्राइस को बढ़ाया है। बोलो अग्री करते हो? नंबर वन में भी प्राइस को बढ़ाया, नंबर टू में भी प्राइस को बढ़ाया, बोलो अग्री करते हो? यस सर। लेकिन जब मैं नंबर वन में प्राइस बढ़ा रहा हूं तो डिमांड में बहुत बड़ा चेंज आ रहा है, लेकिन जब मैं दूसरे नंबर पे बढ़ा रहा हूं तो डिमांड में चेंज तो आ रहा है लेकिन थोड़ा सा आ रहा है। ये कौन सी डिमांड है? इसे कहते हैं इलास्टिक डिमांड और इसे कहते हैं इनइलास्टिक। बोलो बोलो, समझ रहे हो मेरी बात? भाई मैं प्राइस दोनों बार बढ़ा रहा हूं, एक कमोडिटी की प्राइस बढ़ा रहा हूं तो उसकी डिमांड एकदम से बहुत सारी कम हो गई, और एक कमोडिटी की प्राइस बढ़ा रहा हूं तो उसकी डिमांड भी कम हुई है लेकिन मामूली सी कम हुई है। तो जिसकी डिमांड मामूली सी कम हुई है वो इनइलास्टिक है, वीक रिस्पॉन्स है, इनसेंसिटिव टू प्राइस चेंज है। ये एक ऐसी कमोडिटी है, ये एक ऐसी कमोडिटी की डिमांड है, या ये एक ऐसी कमोडिटी है जिसकी प्राइस में चाहे जितना चेंज ले आओ, जितना चेंज ले आओ, डिमांड में खासा फर्क नहीं आता। ये इनइलास्टिक डिमांड है। लेकिन केस वन वाला क्या है कि सर अगर आपने प्राइस के साथ छेड़खानी की तो डिमांड एकदम से चेंज होगी, या तो एकदम से बढ़ेगी या एकदम से कम हो जाएगी। इसे कहते हैं सेंसिटिव टू प्राइस चेंज, इसे कहते हैं इलास्टिक डिमांड। अग्रीड? अग्रीड? सारे मैसेज किया करो, जी sir, okay sir, agreed sir, समझ आ रहा है, साथ हैं आपके, जल्दी बोलो अग्रीड। ये बेचारा मेरा बच्चा हम्मादी करता है रिस्पॉन्स, बकिया तो बेचारे स्लो हैं बिल्कुल सारे।
अग्रीड, शाबाश अनस जी बेटा, जी बेटा शाबाश, जी बेटा शाबाश, एग्रीड, बेहतरीन बेटा शाबाश। सर अब सुनिए मेरी बात, मैं एक ऐसी कमोडिटी बेच रहा हूं जिसकी डिमांड इलास्टिक है। अगर मैं प्राइस बढ़ाऊंगा तो बताओ क्या होगा? सर एकदम से आपकी डिमांड गिरेगी और डिमांड गिरने की वजह से बताओ मेरी रेवेन्यू में कैसा फर्क आएगा, पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा? सर बर्बाद हो जाएंगे आप। अगर आपने प्राइस बढ़ाई एकदम से डिमांड गिरेगी, आपकी रेवेन्यू भी गिर जाएगी। तो Elasticity of Demand मुझे और आपको ये सिखाती है कि आप प्राइस चेंज करने से पहले इसे कैलकुलेट कर लें, ताकि जब आप प्राइस चेंज करने जा रहे हो तो आप अपनी रेवेन्यू को इवेलुएट कर पाएं। आपने प्राइस को चेंज किया, रेवेन्यू एकदम से गिर गई तो गड़बड़ हो जाएगी ना। तो प्राइस कब तक चेंज हो, किस हद तक चेंज हो, जिससे हमारी रेवेन्यू में पॉजिटिव इफेक्ट रहे। तो Elasticity of Demand, price elasticity of demand क्या है जरा देखना। Price elasticity of demand is useful for a number of reason, नजर आ रहा है लिखा हुआ। Price elasticity of demand is useful for a number of reason. An understanding of how product will behave to change in price allowed for a better prediction to how total revenue will be affected when firm making a pricing decision. अगर आप प्राइसिंग डिसीजन करने जा रहे हैं, अपने प्रोडक्ट की प्राइस को चेंज करने जा रहे हैं, तो पहले जरूरी ये है कि आप अपने प्रोडक्ट की डिमांड को चेक करें कि वो इलास्टिक है या इनइलास्टिक। अगर वो इलास्टिक है तो ये तय है कि आपकी रेवेन्यू पे नेगेटिव इफेक्ट आ सकता है, और अगर वो इनइलास्टिक है, आप चाहे प्राइस को जितना बढ़ा लें, लोग डिमांड कम नहीं कर पाएंगे, तो आप आजाद हैं, आप फिर कर सकते हैं ऐसा। तो सर अगर डिमांड इलास्टिक है, तुम देखो जितने बड़े-बड़े ब्रांड्स बेचने वाले हैं, जितने बड़े-बड़े ब्रांड्स बेचने वाले हैं, वो साल में क्यों ऑफ लगाते हैं बार-बार? वो इसीलिए ऑफ लगाते हैं, उनको पता है कि जैसे ही हम प्राइस गिराएंगे पचास फीसद, चालीस फीसद, सत्तर फीसद, हमारे प्रोडक्ट की डिमांड एकदम से बढ़ेगी और हमारा प्रोडक्ट दबा दब बिकेगा। खवातीन पूछो खवातीन से कैसे जाके खाड़ी में सामान ले रही होती हैं, पूछो पूछो, बताइए बताइए कैसे जाके रश लगा के एक के ऊपर एक मार कुटाई, दंगा मुश्ती, ये छीन वो छीन, हैंगर हाथ में पकड़े में लेना एक होता है, चार हैंगर लेके घूम रही है अपनी बहन को दिखाने के लिए। ऐसा रश पड़ता है, ऐसा रश के सोच है आपकी। क्या है सर ये? ये सेंसिटिव टू प्राइस चेंज है। प्राइस को जरा सा कम किया एकदम से बढ़ी, तो आप रेवेन्यू एस्टिमेट कर सकते हैं। इसकी मदद से आप रेवेन्यू एस्टिमेट कर सकते हैं कि हमारी रेवेन्यू का इफेक्ट क्या है। बोलो अग्रीड।
ठीक, दूसरा, फिर जब गवर्नमेंट टैक्स लगा रही हो तो ये टैक्स टैक्स कैलकुलेट करने में और टैक्स इम्प्लीकेट करने में भी इसकी बड़ी बड़ी ज़बरदस्त इसकी इम्प्लीकेशन है। ठीक तो देखो लिखा हुआ है it has also uses for the government wanting to understand how the market measure that they make plan impose impose कहते हैं टैक्स को। जिसे मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ ना इम्पोज इम्पोज कहते हैं टैक्स को। Impose plan to impose will likely affect the customers behaviour भाई, अब कौन सी गवर्नमेंट कहती है, भैया हमें रेवेन्यू चाहिए तो हम टैक्स लगाएँगे। अब किन चीजों पे टैक्स लगाओ? ऐसी चीजों पे लगाओ जिसे लोग छोड़ ही ना पाए। तो लोग जब तक खरीदते रहेंगे गवर्नमेंट को टैक्स मिलता रहेगा। दवाइयों पे लगा दिया, खाने पीने की चीजों पे लगा दिया, इलेक्ट्रिसिटी पे लगा दिया, पेट्रोल पे लगा दिया। अब इन इन चीजों का बगैर चारा है ही नहीं, इनको खरीदना ही खरीदना है। जब तक हम खरीदते रहेंगे, गवर्नमेंट ने हर चीज पे टैक्स लगा रखा है, गवर्नमेंट की टैक्स रेवेन्यू बढ़ती रहेगी। अब गवर्नमेंट को पता है ये पेट्रोल लेना छोड़ नहीं सकते, बिजली कंज्यूम करना छोड़ नहीं सकते, जो बेचारे बीमार हैं उन्होंने दवाइयां लेनी लेनी है, तो टैक्स लगाओ दवाइयों पे, टैक्स लगाओ पेट्रोल पे, टैक्स लगाओ बिजली पे, टैक्स लगाओ गैस पे। ये जब खरीदेंगे, जब कंज्यूम करेंगे, जितना ज्यादा कंज्यूम करेंगे गवर्नमेंट के रेवेन्यू उतनी ज्यादा मिलती चली जाएगी। बोलो अग्रीड। हाँ, टोबैको पे जो एडिक्टिव है, नशा करते हैं, जो सिगरेट पीने वाले और भाई कुछ भी कर लो उन्होंने पीनी है। अब आप महँगा कर दें सिगरेट को, वो जितना पिएंगे अपनी नुकसान तो कर रहे रहे, लेकिन गवर्नमेंट का फायदा होगा, मुल्क के खजाने में टैक्स जमा होता चला जाएगा। बोलो अग्रीड। चलो कॉपी कर लो बस, फिर मैं क्लास खत्म करूंगा। कॉपी करके मैसेज कर दो, ओके का मैसेज कर दो, फिर मैं क्लास खत्म करूंगा। ऑफ कर दूं? मैं कर दूं? ठीक है, अल्लाह। चलो भाई मैं मीटिंग एंड कर रहा हूं।